आईएसआईएस इंडिया के प्रमुख haris farooqi और उसके सहयोगी को असम के धुबरी से गिरफ्तार कर लिया गया है। NIA अब दोनों से पूछताछ करने वाली है।
Islamic State in Iraq and Syria यानी आईएसआईएस के इंडिया के प्रमुख haris farooqi को गिरफ्तार कर लिया गया है। NIA के इनपुट पर असम STF ने आईएसआईएस के इंडिया हेड हारी फारूकी को उसके साथी समेत गिरफ्तार किया। दोनों आतंकी बांग्लादेश border क्रॉस करके भारत आए थे। दोनों आतंकियों की NIA को तलाश थी और दोनों आतंकियों को पकड़ने के लिए इंटरनेशनल border पर सर्च ऑपरेशन चलाया गया, जिसके बाद असम STF को यह सफलता मिली। असम के धुबरी के dharamshala क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पार करने के बाद गिरफ्तारी हुई, जिसके बाद दोनों आतंकियों को असम STF ने NIA को सौंप दिया है। धुबरी से गिरफ्तार आतंकी haris farooqi देहरादून का रहने वाला है। उसका साथी अनुराग सिंह उर्फ रेहान पुत्र मनबीर सिंह निवासी दीवाना पानीपत का रहने वाला है। अनुराग सिंह उर्फ रेहान ने इस्लाम धर्म अपना लिया था। अनुराग सिंह उर्फ रेहान की पत्नी बांग्लादेशी नागरिक है। इन दोनों का मकसद भारत में आईएसआईएस का नेटवर्क स्टैब्लिश करना था। NIA अब दोनों से पूछताछ करेगी और कई राज उगलवाने की कोशिश करेगी।
तो आईएसआईएस का सरगना का गिरफ्तार होना वाकई में एक बड़ी कामयाबी है। अब इससे पूछताछ की जाएगी और भारत में जो आईएसआईएस का नेटवर्क चल रहा है उसको नेस्तनाबूद करने की भी कोशिश इसके जरिए की जाएगी।